हेलो दोस्तों, welcome to Sleepy Classes. तो बहुत से ऐसे एस्पिरेंट्स पूछते हैं कि सर रिवीजन इतना इंपॉर्टेंट क्यों है कि हम इतना ज़्यादा रिवाइज करेंगे, उससे बढ़िया तो ये है ना कि हम कोई नया कॉन्सेप्ट रिवाइज कर लें या कोई नया कॉन्सेप्ट वहाँ पर सीख लें, वैल्यू एडिशन भी हो जाएगी और वो क्वेश्चन अगर एग्जाम में आ गया तो फ़ायदा भी मिल जाएगा। तो मेरा कहीं ना कहीं ये मानना है कि चलो अच्छी बात है, क्वेश्चन आ गया, आपका क्लैरिटी भी वहाँ पर डेवलप कर सकते हैं आप उस कॉन्सेप्ट से रिलेटेड, साथ के साथ आप उस क्वेश्चन को सॉल्व भी कर सकते हैं। बट कहीं ना कहीं जो इतनी बड़ी प्रोसेस आपने गो थ्रू की है इस एग्जाम के लिए प्रिपेयर करने के लिए, दुनिया भर का कंटेंट जो आपने यहाँ पर कंज्यूम किया है, चाहे वो हिस्ट्री का हो, पॉलिटी का हो, इकोनॉमी का हो, साइंस एंड टेक का हो या किसी भी सब्जेक्ट का हो, उस पूरे कंटेंट को जो आपने यहाँ पर कंज्यूम किया उसको रिटेन भी तो करना है। तो वहां पर रिविजन बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है रिटेंशन में, कि आपके लिए बहुत मुश्किल है इतनी सारी चीज़ों को याद रखना। एंड अगेन Prelims जो एग्जाम है, मैं ये नहीं कहूँगा कि नॉलेज का एग्जाम है, ठीक है, क्योंकि कहीं ना कहीं आपके पास ऑप्शंस वहां पर दी हैं, तो मतलब आपसे एक फेमिलियरिटी रखने की बात की जा रही है कि आपको उस टॉपिक के बारे में पता होना ज़रूरी है। तो वो टॉपिक के बारे में अगर आपको पता रहेगा तो डेफिनेटली आप उसका आंसर भी कर पाएंगे। बट वो जो पता लगाना है उस टॉपिक के बारे में, अगर आपने पढ़ा भी होगा तो उसे रिटेन करना बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। अनटिल अनलेस आप उससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट चीज़ें रिटेन नहीं कर पाए तो वो जितना भी आपने पढ़ा है उसका कोई फ़ायदा नहीं है। तो रिटेंशन बहुत ही ज़्यादा एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है हमारे Prelims Examination में। सेकेंड इंपॉर्टेंट पॉइंट है करेक्शन, कि जब हम टेस्ट सीरीज लगाते हैं या कोई भी क्वेश्चन सॉल्व करते हैं तो एक बेसिकली एक थर्ड पार्टी हेल्प के थ्रू, जो कि आपकी टेस्ट सीरीज का क्वेश्चन है, आपको पता लग जाता है कि आपकी ये गलती है। बट मान लीजिए कि आपको किसी एक ऐसे कॉन्सेप्ट के बारे में गलत इंफॉर्मेशन रजिस्टर हो गई है, आप सोचते हैं मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी जो है उसमें सिक्योरिटीज को as a form of collateral रखने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है, आपने कभी क्वेश्चन भी इसका सॉल्व नहीं किया तो आप वहां पर करेक्ट भी नहीं हुए। तो वहां रिवीजन इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगी कि आप जब रिवाइज करेंगे तो आपको पता लगेगा कि एमएसएफ जो फैसिलिटी है वहां पर सिक्योरिटीज तो यूज करनी ही करनी है, बट ऑप्शन क्या है बैंक्स के पास कि वो सिक्योरिटीज एसएलआर की सिक्योरिटीज हो सकती हैं। तो ऐसी चीजें हम रिवाइज करके ही खुद को करेक्ट कर पाते हैं बिना किसी टेस्ट सीरीज या फिर क्वेश्चन की सहायता से। थर्ड इंपॉर्टेंट पॉइंट है क्लैरिफिकेशन का, कि बहुत टाइम हमारे बहुत सारे डाउट्स ऐसे डेवलप होते रहते हैं विद टाइम। जैसे जैसे हम बाकी चीज़ें पढ़ते जाते हैं तो पुरानी चीज़ों के बारे में हमारे डाउट्स डेवलप होते जाते हैं, ठीक है। तो कहीं ना कहीं जैसे जैसे हम चीज़ों को रिवाइज करते जाएंगे उन पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट से रिलेटेड, उन पर्टिकुलर टॉपिक से रिलेटेड हमारी क्लैरिफिकेशन भी उतनी ही ज़्यादा बढ़ती जाएगी। हम उससे और ज़्यादा फेमिलियर हो जाएंगे, उस पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट का जो कोर सिस्टम है हम उसको और अच्छे से वहाँ पर समझ पाएंगे और अगर उससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन वहाँ पर आ गया तो उतने ही अच्छे तरीके से उसे हैंडल भी कर पाएंगे। तो डेफिनेटली इंपॉर्टेंट रहता है आपके लिए कि आप चीज़ों को रिवाइज कीजिए ताकि जितनी मेहनत से आपने उन चीज़ों को in the very first place consume किया था वो मेहनत आपकी बेकार ना जाए। And last but not the least, एक बड़ा ही एक हैप्पी फैक्टर रहता है कि जब भी हम कोई किसी भी चीज़ को पढ़ लेते हैं या किसी भी चीज़ से रिलेटेड क्वेश्चन अच्छे से सॉल्व कर लेते हैं, एक सेंस ऑफ सेटिस्फैक्शन वहां पर आती है कि यार हाँ मैं खुश हूँ, मैंने क्वेश्चन सॉल्व किया जो ऐसे टॉपिक से जिसके बारे में मैंने ढंग से पढ़ा था।
ठीक है। बट डाउन द लाइन जैसे जैसे हम Prelims की तरफ आगे बढ़ते जाएंगे तो वैसे वैसे जो सेटिस्फैक्शन है थोड़ी सी क्वेश्चन में आ जाती है कि क्या एक्चुअली मैंने चीज़ पढ़ ली है, क्या एक्चुअली मैंने इससे रिलेटेड क्वेश्चन सॉल्व कर लिए हैं, क्या मुझे सही में इससे रिलेटेड सब कुछ चीज़ें आती हैं। तो जैसे जैसे आप चीज़ें रिवाइज करते जाएंगे वैसे वैसे आपकी जो सेंस ऑफ सेटिस्फैक्शन है ये इंप्रूव होती जाएगी, आपकी स्लीप साइकिल इससे इंप्रूव होगी, साथ के साथ आप बाकी सब्जेक्ट्स के ऊपर भी कॉन्सेंट्रेट अच्छे से कर पाएंगे। तो ये बेसिक से पॉइंट्स हैं जिसके आधार पर मैं कहता हूं कि जी हाँ, रिवीजन किसी भी एस्पिरेंट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और Sleepy Classes की अगर हम बात करें तो बहुत टाइम से एक डिमांड चलती रहती है, हर साल हम निकालते हैं जो हमारी 50 Important Topics की Revision Series रहती है। तो उसी चीज़ के बारे में आज मैं आपके साथ यहाँ पर बात करने आया हूँ कि Sleepy Classes द्वारा 50 Important Topics की सीरीज शुरू हो चुकी है, आज ही से शुरू हो चुकी है। दिन को 2 बजे लाइव आपका पॉलिटी का सेशन सबसे पहला कंडक्ट किया जाएगा, तो उस सेशन को देखिए, शुरुआत की जाएगी वहाँ पर आपके Important Topics के साथ। सभी सब्जेक्ट्स के 50 Important Topics हम इन 3 हफ्तों में यहाँ पर डिस्कस करेंगे, जिसका ऑब्जेक्टिव यही है अगेन कि आपको चीज़ें रिवाइज करवाना। आपने जितने लंबे समय से इन सभी चीज़ों को पढ़ा है, एक क्विक रिवीजन वहाँ पर हो सके, ब्रशअप वहाँ पर हो सके, ताकि आप भी जब एग्जाम हॉल में एंटर करें कॉन्फिडेंट तरीके से एंटर करें और वहाँ कहीं ना कहीं आपका स्कोर भी अच्छा निकले। एक और ऐसे मैं आपके साथ एक इंसिडेंट शेयर करता हूँ कि जैसे अभी इंटरव्यूज कंडक्ट किए जा रहे हैं तो Sleepy Classes भी मॉक इंटरव्यूज कंडक्ट कर रहे हैं, तो वहाँ पर एक ऑलरेडी सर्विंग आपके आईपीएस ऑफिसर आए थे, उन्होंने दोबारा रीअपियर किया था, इंटरव्यू तक वहाँ पर पहुँच गए, नाम तो चलो क्या ही लेंगे, बट अगेन तो उन्होंने एक चीज़ वहाँ पर मेंशन की कि हम जब वहाँ पर अकेडमी में थे, ट्रेनिंग कर रहे थे और प्रिपेयर भी कर रहे थे, साथ साथ में पढ़ते रहते थे, तो करते आपकी जो 50 इंपॉर्टेंट की जो सीरीज़ थी, जो टॉपिक्स की सीरीज़ थी Prelims के लिए, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहती है। उसमें से हमें बहुत सारी चीज़ों की क्लैरिटी हो जाती है। अगर क्लैरिटी वहाँ पर ऑलरेडी थी भी या उनसे रिलेटेड अगर क्वेश्चन नहीं भी पूछे जाते हैं तो स्टिल एक सेंस ऑफ सेटिस्फैक्शन वहाँ पर अचीव हो जाती है कि हाँ जी, इस टॉपिक के बारे में मुझे पता है, अब दोबारा से इसके बारे में पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। तो जब उन लोगों को ये चीज़ फील हो रही है, सिलेक्टेड कैंडिडेट्स को जब ये चीज़ फील हो रही है, तो शायद हम कहीं ना कहीं अच्छा काम तो कर ही रहे होंगे, अच्छा कंटेंट तो प्रोवाइड कर ही रहे होंगे। तो डेफिनेटली इस initiative के साथ यहाँ पर जुड़िए और साथ के साथ कोशिश कीजिए कि अपनी चीज़ों को रिवाइज करते रहें, टाइम टू टाइम अपने टेस्ट सीरीज अटेंड कीजिए, क्योंकि Prelims नज़दीक आ रहा है, पर घबराना भी नहीं है, पैनिक मोड भी ऑन नहीं करना है, बिल्कुल स्मूथ तरीके से तैयारी करनी है। That will be all. All the very best, have a good preparation.